Hello everyone, good morning. Neha easy tips blog में आपका ढेर सारा स्वागत है। और ये हो चुका है दोपहर का टाइम और मैं किचन में आ गई हूँ खाना बनाने। और ये देख सकते हैं इधर मैं चावल चढ़ाई हुई हूँ और उधर मैं कोहड़ा का सब्जी बना रही हूँ, जिसको आप लोग सीताफल भी बोलते हो, पता नहीं आप लोग के लैंग्वेज में क्या बोलते हैं। उसकी सब्जी बहुत टेस्टी लगता है। और ये मैं तेल, हींग का छौंक, हींग का थोड़ा सा तड़का दी हूँ और मेथी और मिर्चा का फ़ोरन डाल के और मैं इसको धो के डाल देती हूँ। इसके बाद उसमें मैं नमक, हल्दी और थोड़ा सा मीठा और लहसुन डाल दूँगी, बहुत टेस्टी लगता है। और ये मैं नहा धोआ के पूजा करके नाश्ता वगैरह कर चुकी हूँ। अब मैं आई हूँ और आप देख सकते हैं। और मेरे, मेरा चैनल का एक साल हो चुका है। मैंने पिछले ब्लॉग में भी आपको बताया था, मुझे बहुत खुशी है, पर उतनी खुशी नहीं है क्योंकि आप लोग सपोर्ट ही नहीं करते हो। मेरा वन के भी नहीं पूरा हो पाया एक साल में। पता आप लोग अप्रिसिएट भी नहीं करते हो, ना ही ब्लॉग वॉच करते हो। आप लोग देखते हो पर पूरा फुल वॉच नहीं करते हो। मैं तो बार बार बोलती हूँ कि अगर कोई ऐसा मिसिंग है कुछ तो मुझे बताओ, पर आप लोग कमेंट भी नहीं करते हो। सो ऐसे मत किया करो प्लीज़, बहुत मेहनत लगता है बनाने में और जो ब्लॉगिंग करते हैं वो समझ सकते हैं कि ऐसे ही नहीं बन जाता है। तो आप लोग बोलोगे कि बनाती ही क्यों हो, तो मेरा शौक़ है और मैं चाहूँगी कि आप लोग मेरे मुझे सपोर्ट करें इसलिए। और ये चावल देख सकते हैं मेरा हो चुका, अब मैं बहुत ज़्यादा भर चुका था, वही मैं मैं कुकर में चावल नहीं बनाती हूँ। <coughs> सॉरी, शुगर के पेशेंट है मेरे घर में, तो मैं कुकर का चावल नहीं बनाती हूँ, पसा कर ही, ताकि इसका स्टार्च निकल जाए। सो मैं और मैं ज़्यादा ही मोटी लग रही हूँ। एक तो अंदर स्वेटर कुर्ती पहनी हुई हूँ, फिर उस पे से स्वेटर, इसी वजह से लग रहा है कि कितनी मैं मोटी हो चुकी हूँ। और इधर मेरी बेटी भी कुछ दिखा रही है मुझे, वो भी लगी हुई है ये करने में। और एक साल मेरे चैनल का हो गया, प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करो। अभी तक किसी किसी का तो कितना हो जाता है, पर मेरे साथ पता नहीं ऐसा क्या, मैं कोई भी काम शुरू करूँ मुझे उसमें सक्सेस मिलता नहीं। मैं ये चीज़ देखती हूँ। आप लोग प्लीज़ मुझे सपोर्ट करो।
और मेरी बेटी मेरी बेटी को मार बहुत पसंद है, वही मांग रही कि मम्मा मुझे दो। अच्छी बात है, मार ऐसे भी फ़ायदेमंद होता है तो मैं उसको देती हूँ। सो कल था आ, कल था छब्बीस जनवरी, पिछले साल आप लोग को याद होगा, एक दिन ही छब्बीस जनवरी सरस्वती पूजा दोनों एक ही दिन था। सो और मेरा ये हो चुका है, अब मैं दाल को तड़का लगा देती हूँ और बैगन आलू का सब्ज़ी भी बनाना है, जो कि कोहड़ा का सब्ज़ी बन चुका है। उसके बाद बैगन आलू का सब्ज़ी बनाऊंगी, फटाफट से कर लेती हूँ क्योंकि मैं बारह या साढ़े बारह हो रहा होगा। अभी थोड़ा लेट से नाश्ता होता है दस ग्यारह बजे तक, इसलिए खाना दो बजे तक करती हूँ। और ये क्या, ये जलते जलते बच गई हूँ, पूरा ये सब हो गया था। और इधर मेरा सब्ज़ी भी लगभग लगभग हो गया है। फटाफट से मेरे साथ है कि मैं काम करने में मुझे टाइम नहीं लगता है, मैं एकदम से जल्दी जल्दी से करके निपटा देती हूँ। और ये मैं जो खरीदी हुई थी न्यू कुर्ती, वही मैं पहनी हुई हूँ। और और मैं इधर कुछ किसी से लग रहा है बात कर रही हूँ कि कुछ बुदबुदाने का आवाज़ आ रहा है। और इधर मैं आलू बैगन का सब्ज़ी के लिए आलू काट रही हूँ और मुझे बैगन ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। और दाल को छौंक दी मैं, दाल गरम करने के लिए रख दी। और और मैं बहुत, अगर मेरे, मैं कोई भी ब्लॉग मेरा कोई यूट्यूबर देख रहे हैं तो मैं बहुत सारे यूट्यूबर का नाम भी जानती हूँ, जिनका मैं ब्लॉग खुद देखती हूँ, जिनको मैं खुद सब्सक्राइब की हुई हूँ। सो अगर आप कोई देखते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताना कि को देखते हो मेरा ब्लॉग। मैं तो सबका देखती हूँ, सब पे कमेंट करती हूँ, पर अनलकी मेरे पे कोई नहीं करता है। पता नहीं मैं उस टाइप की नहीं हूँ या उस टाइप का मैं नहीं बना पाती हूँ, एक ये रीज़न हो सकता है। मैं सोची थी कि एक साल एक साल हो जाएगा और अच्छा ग्रो कर जाएगा तो मैं एक साल पे सब किसी को बता दूँगी, पर ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं, इसलिए मेरे मन का बात मन में ही रह गया। ऐसा मेरे ही साथ होता है क्योंकि एक साल जो टाइम देता है उसके साथ बहुत अच्छा ही हो जाता है। चलिए कोई नहीं, आप लोग ही हैं, आप लोग ही सब करोगे, सबको सपोर्ट करते हो आप लोग, मुझे भी करोगे, मुझे उम्मीद है। और इधर मैं फटाफट से कर लेती हूँ।
और काम करते समय लगता है कि नाचता है, उतने दूर में नाचना पड़ जाता है, इधर करो उधर करो। मुझे है कि अगर जो सामान जहाँ है वहीं रख दो तो सही लगता है कि आप काम कर लिए। और ये मेरा सब्जी हो चुका, अब मैं बैगन आलू का सब्जी चढ़ा दूँगी। बैगन आलू का सब्जी बनने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और इसको मैं धो के, क्योंकि मीठा मीठा वो सब्जी हो जाता है और बैगन आलू का तो मीठा नहीं होगा, इसलिए मैं थोड़ा सा धो दी उसको। और आपका बर्तन वगैरह साफ़ रहे तो काम करने में ज़्यादा मज़ा आता है। आप फटाफट से काम कर लो। और इधर कचरा सब मैं डाल दी, किचन भी साफ़ लगना चाहिए। और मेरा सूट कैसा लग रहा है आप लोग बताना। ये लॉन्ग सूट बहुत, मुझे तो बहुत प्यारा लगा और काफ़ी कंफर्टेबल भी है। कपड़ा वही पहनना चाहिए जो आपको कंफर्टेबल दिखे, कंफर्टेबल लगे। और इधर मैं नेक्स्ट डे का सूट की हुई हूँ, जिसमें मेरी मेड नहीं आई, बहुत इंतज़ार की थी, वो नहीं आई तो मैं फटाफट से बर्तन धो रही थी क्योंकि बहुत ज़्यादा बर्तन था और ठंडा भी पूछना नहीं है, बहुत ज़्यादा ठंडा है। तो मैं सोची कि फटाफट से, और गंदा गंदा सब रहता है, देखने में भी अच्छा नहीं लगता है, इस वजह से मैं बर्तन भी धो रही हूँ। और जिनको लगता होगा कि मैं काम ज़्यादा नहीं करती हूँ, वो देख ले कि मैं काम भी करती हूँ ब्लॉगिंग के साथ साथ। और मेरा ये हो चुका है कि फ्रंट का कैमरा मेरा ख़राब हो चुका है फ़ोन का, सो मैं बैक कैमरे से लेती हूँ, बैक कैमरा से मैं देख नहीं पाई। और ये बहुत सारा चीज़ मूली ये सब रखा हुआ है, मुझे पता भी नहीं चला। और मैं सोची थी कि मेरा कंप्लीट हो जाएगा वन के, तो मैं खुद को सरप्राइज़ दूंगी अपना फ़ोन लेकर, पर मन बहुत छोट हो गया। आप लोग को लग रहा होगा कि बार बार इस बात का जिक्र, क्योंकि मैं बहुत अंदर से दुखी हूँ, क्योंकि एक साल हो चुका और कुछ रिजल्ट अच्छा नहीं मिल पा रहा है। इस वजह से आप लोग सबको सपोर्ट करते हो, प्लीज़ यार मुझे भी सपोर्ट किया करो। और फटाफट से मैं बर्तन को क्लीन कर देती हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदा लगा हुआ था, और थाली वगैरह सब ये कर देती हूँ। और अभी पता नहीं ठंडा कितने दिन रहेगा, दस दस दिन से तो कम से कम अच्छा से धूप ही नहीं निकला है। धूप अच्छा से निकल जाता है तो ज़्यादा सही लगता है, अभी निकल ही नहीं रहा है। कपड़ा वगैरह भी सूख नहीं रहा है, इससे भी परेशानी है।
और अब मेरी बिटिया रानी का एडमिशन भी हो जाएगा तो उसके बाद उसके बाद और और ये हो जाएगा मेरे साथ, और भी ज़्यादा भागम भाग वाला लाइफ हो जाएगा।
बिरयानी।
फट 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 <laughs> मैं बर्तन जल्दी से क्लीन कर लेती हूँ। और एक मैं ब्लॉग में बताऊंगी कि मेरा फेवरेट ब्लॉगर कौन कौन सा है, मैं किनका किनका ब्लॉग देखती हूँ। ऐसे तो मेरे लिस्ट में बहुत सारे हैं, मैं सबका आपको बताऊंगी।
मुझे बहुत भूख लग रहा है, खाना है।
और अभी आकर मेरी बेटी बोल रही है कि मम्मा मुझे बिरयानी बना कर दो, इसको बिरयानी का टेस्ट अच्छा लगने लगा। ऐसा हुआ है कि मैं बीस दिन के अंदर में दो तीन बार बना चुकी, तो इसको भी लग गया है कि मम्मा बहुत टेस्टी है, पर बहुत काम लगता है। काम बहुत इजी वे में मैं बना देती हूँ, पर कभी-कभी सोचने में लगता है कि बहुत ज़्यादा काम है, इस वजह से नहीं हो पाता है। देखूँगी फिर बनाऊँगी तो आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। एक दिन मैं बनाई थी पर शेयर नहीं की, आप लोग भी बोलोगे कि कितना ये करती है, फ्लॉप दिखाती है, पर फ्लॉप नहीं है, मैं रियल में बनाते रहती हूँ इस वजह से। और अगर ये प्यारा सा ब्लॉग आप लोग को अच्छा लगता हो तो प्लीज़ लाइक कर दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। और प्लीज़ प्लीज़ मेरे वीडियो पे भी ढेर सारा प्यार और कमेंट, ढेर सारा कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को और मेरे वीडियो को लाइक कर देना। मिलती हूँ एक नेक्स्ट ब्लॉग में। इसी के साथ मैं अब यहीं तक रहने देती हूँ वीडियो को। मिलूँगी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, बहुत ठंडा है। तब तक के लिए बाय बाय।